कि बिस्मिल्हाइब रहीम अस्सलामुलेकूम रहमतुल्लाहिवबरकातू हाई डियर्स कैसे हैं आप सब डियर्स प्रीविएस वीडियो में हमने आपको बताया था कि कि यहाई क्या तो हमने उसे कंदूजन निकाला कि कॉंफिडंस लेवल को डिग्रीश करने से आपका जो प्रिसिजिन होता है वो भढ़ जाते है वह इंग्रीज हो जाते है और यह हमारी क्या होती है स्टेटिसिक्स में दिमांड होती है ठीक है अच्छा थोड़ा साब से डिस हमारी results के precise है यही कहानी यहां पर है कि जब हम confidence interval बनाते हैं तो इसके दो estimates होते हैं एक lower estimates होता है एक upper estimate होता है अगर इनके दर्मयान जो है वो gap कम होता है यहीं अगर इनकी width कम होती है तो हम declare करते हैं कि वहां पर precision क्या होती है ज्यादा होती है ठीक है तो आज हमारा जो वो agenda यह है कि हम आपको बताएंगे कि sample size का जो है वो precision से कैसा connection है तो इसके लिए हमने same example लिए हमारे पास x bar की value 25 आ रही है सिकमा की value 2.25 एंड 1-alpha हमने यहां पर क्या लिए 95% लिया हम ऐसा करते हैं इस example को हम आपको कैसे जिखाते हैं हम population parameter mu के जो हैं वो confidence interval जो है वो construct करते हैं यह हमारे पास formula है अगर हमारे पास 1-alpha की value 95% हो तो हमारे पास z alpha by 2 यह निए tabulated value जो है हमारे पास 1.9 से साथ यह ठीक है n is equal to 30 बेगर हम calculations कर लें putting कर लें तो यह हमारे पास कुछ यह आ रहा है हमारे पास lower estimate 24.19 आ गया और upper estimate 25.81 आ गया हमने क्या किया इनकी width मालूम की है यह आप इसको range भी कह सकते हैं तो हमारे पास 1.62 आ ठीक है ऐसा करते हैं हम तमाम चीज़ों को वैसा ही रखते हैं sample size को मैंने 30 से क्या कर दिया 40 कर दिया आपके पास results आ रहे है lower estimate आपके पास 24.3 आ रहे है और upper estimate आपके पास 25.70 आ रहे है अगर इसके हम width ले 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 या range ले ले तो हमारे पास क्या रहे है 1.4 आ ठीक है तो जितनी आपकी width कम होगी उतनी precision वहां पर क्या होगी ज्यादा होगी तो आप देखे जब आपके पास sample size 30 था आपके पास width क्या रहे थी 1.62 40 पे width क्या होगी 1.4 होगी यह नहीं precision बढ़ गई 50 पे यह width मजीद काम होगी यह नहीं precision और बढ़ गई ठीक है तो हम कैसे precision को जो है वो declare करेंगे कि जब आपके पास width जो है वो छोटी से छोटी होती जाएगी तो हम यह कह सकते हैं कि हम यहां पर मैसूस कर सकते हैं कि हमारी जो precision है वो क्या हो रही है बढ़ रही है और being a statistician precise results हमारे पास क्या होती एक achievement होती है मेरी बाद समझा रही है आपको तो इसके बतलिक हमें conclusions बना सकते हैं कि precision may be increased by decreasing one minus alpha जिसको हम confidence level भी कहते हैं confidence option के नाम से भी जानते हैं and by increasing sample size n यानि precision को आप दो different तरीकों से जो है वो increase कर सकते हैं एक आप sample size को increase करके precision भढ़ा सकते हैं दूसरा आप confidence level या confidence description को decrease करके जो है आप precision भढ़ा सकते हैं यह बड़ा important question है मैंने example के साथ जो है वो आपको verify करके दिया तो dears मुझे अमीद है कि यह जो classical किसम को concept आपको अच्छा लगा होगा इन्शाला नेक्स वीडियो में आपसे दोबारा मुलकात होगे Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh